Hi guys and welcome और welcome back to our channel Koels life. आज का व्लॉग काफ़ी ऑर्गेनाइजिंग व्लॉग होने वाला है। स्टार्टिंग विथ टुडेज व्लॉग, पहले मैं अपने डिस्प्ले बोर्ड को डेकोरेट करने वाली हूँ। मेरे स्टडी टेबल के ठीक ऊपर में मेरा एक डिस्प्ले बोर्ड है और वो काफ़ी दिन से एकदम सुनसान सा है क्योंकि कुछ मैंने लगाया है नहीं। सो, ये मैंने एक बहुत ही क्यूट सा एस्थेटिक पोस्ट कार्ड्स मंगवाया है अमेज़ोन से एंड uh, आप लोग प्लीज़ परचेज़ कर सकते हैं इसे अगर आपको चाहिए तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। बहुत सारे पोस्ट कार्ड्स थे वहाँ पे around thirty five to forty and all of them were like very good quality, एकदम reasonable price just for rupees three twenty five. So मैं क्या करती हूँ, मैं कोई भी पोस्ट कार्ड लगाने से पहले मैं इसको सेलो टेप से लेमिनेट कर लेती हूँ। येस, अगर आप सेलो टेप से लेमिनेट नहीं करते हैं so please start doing that like as soon as possible, because अगर आप uh, इसको सेलो टेप से कवर नहीं करते या कोई ट्रांसपेरेंट शीट से कवर नहीं करते ना, so eventually it loses off its colour. So उसका जो कलर है ना, by the time it looks very dull and वो शाइन नहीं रहते, वो अच्छा नहीं दिखता है फिर। सो, ये मैंने एक बहुत ही अच्छा एक ट्रिक मैंने खुद इन्वेंट किया है। सो, मैं कोई भी पोस्ट कार्ड लगाने से पहले या कोई भी पिक्चर लगाने से पहले मैं आइदर उसको सेलो टेप से या फिर मैं ट्रांसपेरेंट शीट से मैं कवर करती हूँ। सो, ये मैंने सेलो टेप से कवर किया है और मैं ऐसे करती हूँ सेलो टेप से कवर, जो मैंने एग्जैक्टली वीडियो में दिखाया है। आप कोई भी बड़ा वाला टेप लीजिए और उसको इजीली आप कवर कर सकते हैं ऐसे एक बोर्ड पे चिपका चिपका के, and finally you just have to paste it off like that. और मैं कोई भी काम करने के साथ साथ मैं कुछ ना कुछ तो देखूंगी, तो आप लोग गेस कीजिए कि मैं कौन सा मूवी देख रही हूँ। ये मेरा फेवरेट फेवरेट मूवी है। सो, मैं ये देख देख के अपना काम ख़त्म कर रही थी और जब भी मैं कोई काम करती हूँ ना एकदम सीरियसली करती हूँ, पता नहीं क्यों। सो एनीवेज, बातें करते करते और मूवी देखते देखते ये सब कुछ एकदम रेडी हो चुका है। काफ़ी शाइनी दिख रहा है, आप देख सकते हैं। सो, अभी ट्रिक आते हैं कि इसको लगाएं कैसे without board pin. So here is the secret trick. एक सेलो टेप लेना है और उसको बिल्कुल ऐसे चिपकाना है जैसे मैं चिपका रही हूँ अपने हाथों पे। यस, बीच में एक हॉलो जो स्पेस है ना, उसमें दो उंगली ऐसे लगा के आपको इसको हल्के हाथों से प्रेस कर रहे हैं, just like making a V.
And then uh, you have to just uh, do it one more round for better support. दो सेलो टेप लगाना है, वो जितना बड़ा पोस्ट कार्ड है अकॉर्डिंग टू that. सो मैंने ये छोटे से पोस्ट कार्ड पे ऐसे मैंने दो लगाए हैं। एग्जैक्टली आपको सेम ऐसे ही करना है जैसे मैंने वीडियो पे दिखाया है। And just see the magic, बिना बोर्ड पेन और बिना बाहर से कोई भी सेलो टेप दिखाए आप इसको इजीली चिपका सकते हैं। सो ये मेरा ट्रिक है। Uh, like uh, I find it uh, more convenient using uh, board pins. So मैं वापस से आपको एक और बार अच्छे से दिखाती हूँ। एक सेलो टेप लेके आपको इसको अच्छे से you know joints को, इसका जो एंड है ना, इसको कवर करना है, पेस्ट करना है एंड बीच में आपको दो उंगली लगा के इसको स्प्रेड कर देना है पोस्ट कार्ड के पीछे, just like making a V. And this is how I have pasted all of my postcards into the display board. So चलिए अब इसको थोड़ा सा organize करते हैं, थोड़ा अच्छा देखने के लिए थोड़ा इसको प्रेजेंटेबल बनाते हैं। काफ़ी दिन से मेरा वो स्टडी टेबल काफ़ी ऐसे खाली खाली सा था, so I felt like doing this. और मैंने सोचा कि जब मैं कर ही रही हूँ तो क्यों ना मैं ये आप लोगों के साथ भी शेयर करूँ कि मैं कैसे करती हूँ क्या नहीं। और जो कुछ पोस्ट कार्ड्स बच गया था सो मैंने उसको अपने अलमीरा पे लगा दिया है। And yeah, this is the final look after putting all of the postcards uh, in my display board. मुझे बहुत अच्छा लगा, आप लोगों को कैसा लगा मुझे ज़रूर बताना। एंड आप लोग मुझे Instagram पे फॉलो ही नहीं करते, so please do follow me on Instagram. Link आपको बायो में मिलेगा, कम्युनिटी पोस्ट में भी मिलेगा, so please do follow me on Instagram. And yeah this is the post card, मैंने अलमीरा पे भी लगा दिया जो बच गया था। And this is the overall final look. Now it looks very organized. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कि मैं अपना मेकअप ब्रश कैसे क्लीन करती हूँ। ये एक सिलिकॉन मेकअप ब्रश क्लीनर है जो मैंने मिनीसो से ख़रीदा है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। मैं कोई भी गंदा मेकअप ब्रश क्लीन करने से पहले इसको पहले पानी से वॉश कर लेती हूँ, उसके बाद कोई भी shampoo anything will work on and इसको हल्के हाथों से आपको जस्ट सर्कुलर मोशंस पे आपको इसको uh, करना है। Don't rigorously rub it on the like palette, क्योंकि वो ब्रश के ब्रिसल्स को ख़राब करता है। धीरे धीरे सर्कुलर मोशन में कीजिए। ये सिलिकॉन पैड क्लीन करना भी बहुत ही ज़्यादा ईजी है। And this is how I clean all of my makeup brushes in one go. And finally I will keep them to dry. सूखने के बाद ब्रश कुछ ऐसा दिख रहा है, बहुत ही क्लीन लग रहा है brushes. And make sure you clean the brushes at least after One to two uses. Coming back to this very messy अलमीरा, आप देख सकते हैं मेरा अलमीरा का हालत काफ़ी ज़्यादा मेसी है और क्योंकि आज का ये व्लॉग थोड़ा ऑर्गेनाइजिंग व्लॉग होने वाला है, सो मैं आज सब कुछ एक साथ मैं ठीक करने वाली हूँ। कपड़ा organize किया, उसके बाद मैंने अपने कपड़े खुद आयरन किए। यस, मैं अपना कपड़ा खुद आयरन करती हूँ, जो जो मुझे चाहिए आयरन करने के लिए, specially the cotton ones. And this is how I have organized my almirah. एकदम अच्छे से मैंने सेक्शन वाइज किया है, जो मैं बाहर में कपड़ा पहनती हूँ, जो मेरे जिम के क्लोथ्स है, वो सब कुछ मैंने अच्छे से organize किया है। ये फ़ोटो फ्रेम्स मैंने अमेज़ोन से ख़रीदा था। सो, जब मैंने इसको ख़रीदा था ना, इसका जो वाइट बॉर्डर है वो अच्छा ही था उस टाइम पे, but eventually as I told you ना कि वो सनलाइट धूप से तो वो फेड हो ही जाता है। सो, ये जो वाइट था ये ऑफ वाइट हो चुका था। सो, मुझे लगा कि मेरे पास पेंट भी है, एक्रेलिक वाइट पेंट भी है और स्पॉन्ज भी है, सो, क्यों ना मैं इसको पेंट करूँ और इसका जो हुलिया है ना इसको थोड़ा मैं बेटर बनाऊँ। सो, मैं इसके लिए यूज़ कर रही हूँ कैमल का आर्टिस्ट एक्रेलिक कलर और ये स्पॉन्ज है जो स्कॉच ब्राइट के साथ नहीं आता है, तो मैंने उसी को काट के जुगाड़ लगाया एकदम स्पॉन्ज। ऐसा जुगाड़ तो मेरे पास होता ही है और पेंट भी मेरे पास होता ही है क्योंकि मैं पेंट करती हूँ, मुझे पेंटिंग ड्राइंग करना बहुत पसंद है। और डैब डैब करके ना मैं पेंट को पूरे फ्रेम पे लगाऊंगी। आप कोई भी प्रोडक्ट जब पेंट करते हो ना, स्पेशली अगर वो स्लिपरी सरफेस है, please don't use paint brush, क्योंकि पेंट ब्रश से ना उतना अच्छा कलर नहीं बैठता है जितना आप स्पॉन्ज से करेंगे। स्पॉन्ज से करने के बाद जो एक फ्रॉस्टेड लुक आता है ना, वो और भी ज़्यादा अच्छा लगता है। और एक शाइनी सा लुक देने के लिए आप उस पर वर्निश का कोट भी लगा सकते हैं। हालांकि मैं वर्निश का कोट लगाना भूल गई थी एंड में, वो बाद में मुझे याद आया जब मैंने organize कर लिया था पूरा। एंड then I thought कि चलो कोई नहीं, वापस से जब दोबारा करूँगी तब लगा लूँगी। और फिर मैं फिर से अपने एक फेवरेट मूवी देखते देखते मैं अपना काम ख़त्म कर रही थी और मैंने धीरे धीरे पूरे के पूरे फ्रेम्स को मैंने अच्छे से पेंट कर दिया। सूखने में ये हार्डली आपको like it will take you around ten to fifteen minutes. Ten to fifteen minutes में ये अच्छे से सूख जाता है। और सूखने के बाद मैंने सोचा कि चलो इसको फटाफट से organize कर लेते हैं। सूखने के बाद मैंने इसको organize किया और सारे के सारे फ़ोटोज़ जो भी थे मैंने उसको अंदर डाल दिया। ये सारे प्रिंटेड फ़ोटोज़ है जो मैं घूमने गई थी, सब उसी के फ़ोटोज़ है। एंड फाइनली I thought कि चलो जो मैं ये फ्रेम्स लगाती हूँ अपने वॉल पे, इसको भी मैं थोड़ा अच्छे से क्लीन करूँ वॉल को और डेकोरेट करूँ, क्योंकि वो भी थोड़ा सा डिसऑर्गेनाइज लग रहा था। And finally I added this fairy lights और ये काफ़ी ज़्यादा क्यूट लग रहा था। ये पॉइंट मैं यहाँ पे शूट भी करती हूँ। सो ये मैंने अपना एक छोटू सा एक बैकड्रॉप बनाया है जो मुझे बहुत पसंद आता है। And finally this part is also done. आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना। ये जो कोटेशंस है ना, ये मैंने पिंटरेस्ट से डाउनलोड किया था and then I added some colours to it to make it more vibrant और फिर मैंने उसको फ़ोटोज़ में फ्रेम्स में मैंने लगा दिया। और इतनी ज़्यादा गर्मी थी ना कि इतना काम करके तो मैं आज बिल्कुल थक गई थी, तो मैंने ठंडा ठंडा एकदम चिल सा दही खाया और मैं काफ़ी ज़्यादा थक गई थी उस टाइम पे। सो आई थॉट कि why not to take some rest, क्योंकि शाम को वापस से निकलना भी था मम्मी के साथ। सो थॉट कि चलो ठंडा ठंडा दही खाते हैं और थोड़ा रेस्ट लेके उसके बाद शाम को निकलते हैं। संडे का दिन था, सो मम्मी बोल रही थी चलो कहीं पे थोड़ा सा ऐसे ही ठंडा हवा खा के आते, थोड़ा घूम के आते विदाउट एनी डेस्टिनेशन, कहाँ जाना है क्या नहीं। और शाम होते होते उस टाइम पे करीबन साढ़े पाँच छः हो रहा था and it was about to be evening and the sky was looking so beautiful. वो सनसेट देखने में बहुत मज़ा आ रहा था। आप लोगों को क्या पसंद है, सनराइज़ और सनसेट? मुझे ज़रूर बताना कमेंट्स में। मुझे तो दोनों ही पसंद है क्योंकि uh, मैंने दोनों ही देखा है एंड I guess sunset ज़्यादा पसंद है। सो या मैं और मम्मी जा रहे आज थोड़ा सा नर्सरी में जा रहे, पौधा खरीदने नहीं जा रहे लेकिन कुछ और करने जा रहे हैं। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना क्योंकि एक मिनी हॉल वीडियो भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। नहीं, हम लोग फ्रूट्स खरीदने नहीं आए, आज हम लोग आए हैं गर्मी में ठंडा ठंडा फ्रूट जूस खाने, वो भी फ्रेश फ्रूट्स का। सो, मैंने और मम्मी ने लिया पोमेग्रेनेट जूस जो बहुत ही ज़्यादा रिफ्रेशिंग था, टेस्टी था and he also added, the vendor also added some lime and rock salt and it was it tasted really good. And फिर मैंने लिया ये माल्टा फ्रूट सैलेड। ये मैंने पहले भी ट्राई किया था, बहुत चटपटा लगता है, एकदम खट्टा खट्टा लगता है। सो, ये मैंने खाया। गर्मी के टाइम में I feel like this kind of snacking is the best. And उसके बाद मैं और मम्मी गए सिटी सेंटर मॉल में, कुछ हमें थोड़ा सा चीज़ें भी खरीदना था एंड uh, गर्मी भी बहुत ज़्यादा थी तो लगा कि चलो थोड़ा सा ठंडा इसी का हवा भी खा के आते हैं। So this is the place जहाँ पे हम लोग जाते हैं और ये एकदम ऊपर में है। वहाँ पे बहुत अच्छा अच्छा ज्वेलरीज मिलता है, oxidised, Assamese jewellery, any kind of jewellery like bangles, फिर इयररिंग्स, And all of that. So हम लोग वहाँ पे गए and mummy got me this beautiful bangle for everyday purpose. उसके बाद मैं गई थी एक स्लीपर लेने फॉर लाइक हर दिन के लिए, क्योंकि uh, आना जाना होता है ना, ऐसे ओपन स्लीपर्स बहुत ही ज़्यादा कम्फी रहते हैं। ये काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट था, एकदम बटरी सॉफ्ट, ऐसे पैर अंदर घुसाते ही एकदम पैर पूरा अंदर जा रहा था। So I got this pink one क्योंकि मुझे ये पिंक वाला ज़्यादा पसंद आ रहा था। आप लोगों को कौन सा पसंद आ रहा था मुझे बताना। सो, मैंने अपना स्लीपर ले लिया है। एंड उसके बाद हम लोग गए फूड कोर्ट में थोड़ा खाना खाने, पर वहाँ पे इतना ज़्यादा भीड़ था कि एकदम मन चिढ़ हो गया। बट फिर we thought कि ऐसा नहीं करते, चलो आए हैं तो कुछ खा के ही जाते हैं। So I got this Burger King का chicken wrap and mummy got one cup of coffee. And then उसके बाद मैं गई कलर बार में, और कलर बार में शूट करना अलाउड नहीं है। So I got few stuffs. क्या स्टफ्स खरीदा है वीडियो को एंड तक देखिए, आपको पता चलेगा कि मैंने क्या स्टफ्स खरीदा है। उसके बाद उसके बाजू में ही एक स्वीट शॉप है, भारतीय जलपान। सो हम लोग वहाँ पे गए हैं क्योंकि हम लोग को एक गिफ्ट हैम्पर किसी को गिफ्ट करना है स्वीट्स का। सो हम लोग वहीं पे गिफ्ट हैम्पर्स देख रहे थे and then finally we decided which one to add or not. And yeah, this is uh, pretty much our organizing day. And uh, on the way home I saw this beautiful moon, uh, बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा था। And yeah, that's all, and uh, over to the haul video.
So so, मैं फाइनली घर आ चुकी हूँ, बहुत ज़्यादा थक चुकी हूँ कि इतनी ज़्यादा गर्मी है कि मैं क्या ही बताऊँ। सो, मैं व्लॉग को एंड करने से पहले फटाफट दिखा देती हूँ कि आज मैं क्या क्या लेके आई हूँ। सो, पहले मैं गई थी कलर बार में। सो, मैं वहाँ से क्या लेके आई हूँ मैं आपको दिखाती हूँ। सो, सबसे पहले मैंने लिया एक ब्यूटी ब्लेंडर क्योंकि मुझे ब्यूटी ब्लेंडर का बहुत ज़्यादा ज़रूरत है क्योंकि मेकअप करती रहती हूँ और ब्यूटी ब्लेंडर तो चेंज करना बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है क्योंकि वो ख़राब हो जाता है। So I got this beauty blender from Colour Bar. देखते हैं, यूज़ करते हैं और मैं रिव्यू दूंगी, अगर अच्छा है तो मैं डेफिनेटली इसका एक अच्छा सा रिव्यू दूंगी। Let's see. उसके बाद मैं लेके आई हूँ कलर बार का ये एक on the go makeup remover wipes है। येस, ये छोटा वर्जन है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, मैंने तो बहुत बार यूज़ किया है। सो, अगर आप लोगों ने यूज़ नहीं किया है तो इसको ज़रूर यूज़ कीजिए क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। सो, ये है कलर बार का वाइप्स। और ये एक बेसिक सा nail paint remover, nail polish remover, Colour Bar का ही मैं यूज़ करती हूँ नेल पॉलिश रिमूवर, बहुत अच्छा है ये। और ये also acetone free nail enamel remover है। सो, ये बस तीन चीज़ें मैं लेके आई हूँ कलर बार से। और मैं लेके आई हूँ ये shoes everyday purpose everyday wear के लिए। मैंने तो ऑलरेडी ये दिखा दिया था शॉप पे ही। सो, ये मैं एवरीडे पर्पस वेयर के लिए शूज़ लेके आई हूँ। सो, Yeah that's all for today's vlog. अगर आपको ये व्लॉग अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपको मेरा व्लॉग पसंद आता है तो। सो, आज के लिए व्लॉग इतना ही रखते हैं। Till then see you all in my next vlog. So अभी के लिए बस इतना ही। Bye, love you all.